Hello students, Avision YouTube channel पे आप सबका स्वागत है। आई होप आप सब अच्छे होंगे एंड आप सबकी पढ़ाई भी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ fundamental rights के बारे में, जो हमारे पॉलिटी सीरीज़ का कंटिन्यूएशन का नेक्स्ट वीडियो है। एंड fundamental rights से पहले मैं आप लोगों से सिटीजनशिप तक की बात कर रखा हूँ। सिटीजनशिप हमारा लास्ट क्लास था, उसके बाद हम लोग फंडामेंटल राइट जो पार्ट थर्ड है ऑफ Indian Constitution के अंदर का सब्जेक्ट मैटर, वो है फंडामेंटल राइट। एंड ये आर्टिकल्स अगर पूछ लिया जाए कि ये कितना सारा आर्टिकल कंसिस्ट करता है ये बेसिक चैप्टर, तो हम लोग को याद रखना है फ्रॉम article 12 टू 35, 12 से लेके 35 तक। अब तीसरा जो चीज़ आप देख पा रहे हो वो है सोर्स। सोर्स है इसका यूएसए। अच्छा, तो इसके बारे में कुछ तो हिस्ट्री होगा, कुछ तो कहानी होगा। तो कहानी ऐसा है कि सन 1215 में एक राजा हुआ करते थे, किंग जॉन। तो ये बहुत ही पुराने, मतलब वेस्टर्न साइड, वेस्टर्न कंट्री की कहानी है। किंग जॉन के द्वारा एक कुछ कुछ अधिकार सिटीजन्स को देने की बात की गई, जिसे मैग्ना कार्टा लिबर्टेटर भी कहते हैं। ठीक है, तो उस समय पहली बार इस चीज की शुरुआत हुई। उसके बाद आया हमारा कंट्री यूएसए। यूएसए ने इसे, मतलब फंडामेंटल राइट को बिल ऑफ राइट्स में शामिल किया। एंड आफ्टर 10 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, 10 संवैधानिक संशोधन के बाद उन्होंने इसे फंडामेंटल राइट के तौर पे अपनाया। बट हमारे जो देश के जो कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स थे, उन लोग के दिमाग में ये चीज़ आया कि नहीं, हम लोग कोई भी अमेंडमेंट वगैरह नहीं करेंगे, हम लोग डायरेक्टली इसे अपने संविधान में as a fundamental right in part third में इंक्लूड करेंगे। ठीक है, तो क्लियर हो गया। तो सोर्स इसका जो यूएसए है, हम लोग समझ रहे हैं ये मैग्ना कार्टा जो शुरू हुआ था, मैग्ना कार्टा लिबर्टेटर, तो वहां से 1215 से ये शुरू होती है किंग जॉन के द्वारा।
और फिर यहाँ पे यूएसए का कहानी आता है जो 10 संवैधानिक संशोधन के बाद इसे अपना लिए थे और हमने इसे डायरेक्टली अपने संविधान में इंसर्ट कर दिया in part third. Next, fundamental to existence as human. ये बेसिकली एग्जिस्टेंस एज ह्यूमन बोल रहा है, मतलब ह्यूमन क्या है, उसका पर्सनल लाइफ है, लिबर्टी है, उसका डिग्निटी है, और वो इन सब को मेंटेन करके अपने लाइफ में रह सके, उसको इतनी आज़ादी मिलनी चाहिए। ये सब उसके मौलिक अधिकार होंगे। तो यहाँ पे ये हम लोगों को समझ में आ रहा। अब ये जस्टिशिएबल, जस्टिशिएबल मतलब क्या होता है? जस्टिशिएबल मतलब होता है enforced by the court against the state. ठीक है, तो इसको हम लोग इन्फोर्स कर सकते हैं कोर्ट में अगेंस्ट द State. ठीक है, मतलब आपका किसी भी फंडामेंटल राइट के अगर हनन होती है तो आप डायरेक्टली हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में उसके लिए गुहार लगा सकते हो। ठीक है, वो क्या क्या चीज़ है वही हम लोग इस क्लास में समझेंगे। ये चैप्टर काफ़ी बड़ी है तो एक वीडियो में ये ख़त्म नहीं होने वाला है, तो हम लोग इसे पार्ट बाय पार्ट करके पढ़ेंगे। तो जस्टिसेबल हम लोग समझ गए। एंड गारंटीड राइट क्यों है? क्योंकि हम लोग देख लिए कि इसका हनन अगर जैसे भी हो आप उसे लेके सीधा हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट जा सकते हो। अब हम लोग थोड़ा देखते हैं नेचर क्या होता है हमारे fundamental rights का। तो नेचर में देख रहे हो आप, the fundamental rights provide protection only against the state action and do not safeguard against the action of private individuals. यहाँ पे कहा जा रहा है कि ये जो fundamental rights है वो बेसिकली इसकी हनन होने से आप जनरली State के अगेंस्ट में केस कर सकते हो, मतलब सरकार के अगेंस्ट में, सरकार के अगेंस्ट में। ये क्या है State, ये भी हम लोग समझेंगे अभी। तो यहाँ पे सिर्फ आपको इतना ध्यान रखना है कि आप फंडामेंटल राइट का हनन होने से State के द्वारा किया जाने से आप डायरेक्टली कोर्ट में एनफोर्स कर सकते हो, बट सभी फंडामेंटल राइट को अगर किसी भी इंडिविजुअल व्यक्तियों के द्वारा किया जाए तो सभी एनफोर्सेबल टू द कोर्ट नहीं है। मतलब इसको जनरली एग्जांपल के तौर पे अगर हम लोग समझें कि मान लो आप किसी State से बिलोंग करते हो एंड उस State से, उस State के जो गवर्नमेंट है उससे आपका पंगा हो गया फंडामेंटल राइट का हनन लेके, तो आप तो कोर्ट में जाके, हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में जाके इस बात को रख सकते हो, बट किसी व्यक्ति के द्वारा इंडिविजुअल के द्वारा अगर हो रहा है तो उसमें फंडामेंटल राइट का हनन होके केस नहीं होगा, उसमें कोई ऐसा आईपीसी या सीआरपीसी चढ़ेंगे। बट कुछ ऐसे केस हैं जहां पे आप फंडामेंटल राइट हैं जहां पे आप उनका कोई इंडिविजुअल भी अगर हनन करे तो भी आप जा सकते हो, जैसा कि आर्टिकल 17 जिसमें हम लोग एबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है, वो भी फर्दर हम लोग पढ़ेंगे, आज ही पढ़ लेंगे एबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी। तो अनटचेबिलिटी अगर ये एबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी अगर आर्टिकल 17 का हनन किसी State के द्वारा किया जाए तो आप तो कोर्ट में जा ही सकते हो, सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट, बट किसी इंडिविजुअल के द्वारा भी अगर किया जाए तो भी अगेंस्ट दैट पर्टिकुलर इंडिविजुअल आप कोर्ट में जा सकते हैं, ठीक है। चलो, लेकिन यहां पे देखो क्या लिखा हुआ है, except the right pertaining to untouchability and the right against exploitation. तो ये अनटचेबिलिटी एंड एक्सप्लॉयटेशन के अगेंस्ट में मतलब सिर्फ State नहीं, इसमें इंडिविजुअल्स भी इंक्लूडेड हैं। In these two cases fundamental rights are available both against the state and the individuals, जो मैं आपको समझा चुका हूं, ठीक है। चलो next, the state may deny some of the fundamental rights to a class of people as armed forces, paramilitary personnel, police, etc in the interest of administrative efficiency or national integrity. इस स्टेटमेंट में यही कहा जा रहा है कि फंड State जो है, मतलब गवर्नमेंट जो है, वो चाहे तो डिनाई कर सकते हैं फंडामेंटल राइट्स एक पर्टिकुलर क्लास ऑफ व्यक्तियों के लिए। ये कैसे व्यक्तियां हैं होंगे? जो आर्म्ड फोर्सेस से बिलोंग करेंगे, जो पैरामिलिट्री फोर्सेस से बिलोंग करेंगे, जो पुलिस फोर्सेस से बिलोंग करेंगे and related to all this, मतलब फोर्सेस से बिलोंग करने वाले उन लोगों के लिए अगर State चाहे तो अपने हिसाब से वो फंडामेंटल राइट को उन्हें दे सकती है। बिकॉज अगर सभी फंडामेंटल राइट जैसे नॉर्मल सिटीजन्स के लिए आर्म्ड फोर्सेस के लिए हो जाएंगी तो फिर वहां पे डिसिप्लिन एंड जो एडमिनिस्ट्रेटिव डेकोरम है उसको मेंटेन करने में काफी कठिनाइयां हो जाएंगी। तो डिसिप्लिन को मेंटेन करने के लिए वहां पे फंडामेंटल राइट को थोड़ा सा सप्रेस किया जाता है बाय State, ये भी कहा गया है। Except the right mentioned in Article 20 and 21, President has the power to suspend the enforcement of fundamental rights. यहाँ पे आर्टिकल, दो आर्टिकल के बारे में कही गई है, एक है आर्टिकल 20, दूसरा है 21। इन दोनों के अलावा बाकी जितने सारे आर्टिकल्स हैं जो पार्ट थर्ड के अंदर आते हैं, हमें कुछ फंडामेंटल राइट्स देते हैं, उन सभी को सस्पेंड कर दिया जाएगा by our president during emergency और वैसा कोई भी सिचुएशन आए तो। बट 21 और 20 ये सस्पेंड नहीं होएगा, ठीक है। तो ये बात आप लोग को ध्यान रखना है। इसमें डायरेक्टली क्वेश्चन पूछता है कि कौन सा आर्टिकल है जो फंडामेंटल राइट के अंतर्गत आता है एंड वो बच जाता है फ्रॉम Suspension by the president during emergency और लाइक दैट मोमेंट, ठीक है। तो ये हम लोग को ये सब कुछ बातें याद रखना है। तो हम लोग यहाँ पे क्या सीखे, नेचर क्या समझे हम लोग। नेचर यही कि आप सभी को सभी फंडामेंटल राइट का हनन होने पे आप State के अगेंस्ट केस कर सकते हो, बट इंडिविजुअल के अगेंस्ट में नहीं जा सकते हो। उनके अगेंस्ट में अलग केसेस हो जाएंगे, वो फंडामेंटल राइट का हनन वाला चीज नहीं होगा। But in case of untouchability and वो जो एक्सप्लॉयटेशन है, इन दोनों में आप इंडिविजुअल के अगेंस्ट में भी जा सकते हैं। दूसरा में हम लोग समझे कि कुछ फंडामेंटल राइट को सप्रेस किया जाएगा एक क्लास ऑफ पीपल के लिए जो लोग बिलोंग करेंगे पुलिस से, पैरामिलिट्री फोर्सेस से या फोर्सेस से जनरली, तो उन लोगों के लिए कुछ सप्रेस किया जाएगा, सस्पेंड किया जाएगा कुछ, अ, फंडामेंटल ड्यूटीज को to maintain the dignity and decorum of the administrative structure of India. And 20-21 के बारे में समझे जो सस्पेंड नहीं किया जाएगा by our president during emergency और लाइक दैट सिचुएशन। अब हम लोग देखेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ fundamental rights. बेसिकली जब हम लोग का कॉन्स्टिट्यूशन बन रहा था तो उस समय हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर के द्वारा fundamental rights में टोटल 7 क्लासेस रखे गए थे। पहला जो था राइट टू इक्वालिटी, एंड हम लोग उसी को पढ़ रहे हैं अभी, कौन सा हट गया मैं वो भी बता दूंगा। अभी है प्रेजेंटली देयर आर 6, बट पहले मतलब ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में there are 7 fundamental rights are there, but अभी ये 6 हैं। हटा कौन सा, यहाँ पे जो आप प्रॉपर्टी देख पा रहे हो सेकंड लास्ट आर्टिकल 31 जो डील करता है उसे डिलीट करके उसे लीगल राइट बना दिया गया है। उसके बारे में हम लोग बाद में पढ़ेंगे। तो पहला हम लोग देख पा रहे हैं जो क्लासिफिकेशन में पहला है राइट टू इक्वलिटी। इसमें टोटल 5 आर्टिकल आएंगे फ्रॉम 14 टू 18, 14, 15, 16, 17 एंड 18। नेक्स्ट है राइट टू फ्रीडम जिसमें आर्टिकल आएगा 19, 20, 21 एंड 22। फिर राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, इसमें आएंगे 2, 23 एंड 24। राइट टू रिलीजियस फ्रीडम, इसमें आएंगे आर्टिकल 25, 26, 27, 28। कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट में आएंगे आर्टिकल 29, 30। प्रॉपर्टी पहले ही बता चुका हूं article 31 and constitutional remedies article 32। तो ये सब जो fundamental rights हैं एक्चुअली, जिसमें आपका जो अधिकार है उसके बारे में लिखी गई है, वो इन सब टॉपिक्स में जिनको हम लोग आर्टिकल कह रहे हैं उसमें मेंशन्ड है। बट यहाँ पे एक क्वेश्चन बीइंग अ स्टूडेंट आप लोग को खटकना चाहिए आपके दिमाग में। क्वेश्चन ये बनता है कि मैंने क्या बताया, ये देखो फर्स्ट आर्टिकल कहाँ कहाँ से कहाँ है, 12 से लेके 35 तक, बट हम लोग तो यहाँ क्लासिफिकेशन में देख रहे हैं 14 से लेके 32 तक। लास्ट में देखो नोट क्या है, article 12 defines the state and article 13 defines the law. Article 12 and 13 को हम लोग फंडामेंटल राइट के चैप्टर के अंतर्गत रख रहे हैं, बट यहाँ पे डेफिनेशन चल रहा है किसके बारे में, State का एंड लॉ के बारे में। क्यों, इसका इंपॉर्टेंस क्या है सर? इसका इंपॉर्टेंस यही है क्योंकि यहाँ पे हम लोग बार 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 State के बारे में बात कर रहे हैं। अरे भाई वो State क्या है जिसको आप डिफाइन कर रहे हो, State वो है क्या, समझ में नहीं आएगा तो मैं केस किसके अगेंस्ट करूं? आप State के लिस्ट में किसे इंक्लूड कर रहे हो? तो State का मतलब है जो आर्टिकल 12 आपको कहता है कोई भी चीज जैसे government of India, parliament of India, government of states, state legislature, फिर एनी लोकल अथॉरिटी जो इंडिया में हो या इंडिया के बाहर हो but in control of India हो। इसे क्लियर करने के लिए मैं और एक बार बोल रहा हूं, State को डिफाइन करने के लिए, मतलब State के अंतर्गत आने वाले जो लिस्ट के अंतर्गत जो भी आएंगे वो होंगे government of India, parliament of India, government of states, state legislature, any local authority जो इंडियन टेरिटरी में हो या इंडिया के बाहर हो but in the control of India है, वो सभी State कहलाएंगे। एंड आप इन सब के अगेंस्ट अगर आपका पार्लियामेंट्री सॉरी फंडामेंटल राइट जिस भी यंत्र के द्वारा हनन किया जा रहा है उसका, आप उसके अगेंस्ट जाके केस कर सकते हो in high court and supreme court. ठीक है, तो यहाँ पे State का मतलब ये हो गया। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया तो हम लोग समझ गए, सरकार, भारत की सरकार, पार्लियामेंट ऑफ इंडिया समझ गए, संसद जिसमें आ रहे हैं हमारे लोकसभा, उसमें से कोई भी मेंबर आएंगे उसके अगेंस्ट में भी आप कर सकते हो, चाहे वो फिर आपका राज्यसभा का कोई भी मेंबर हो उसके अगेंस्ट में कर सकते हो आप। अगर आप संसद को देखोगे तो ये कंप्लीट होता है तीन चीज से, लोकसभा, राज्यसभा एंड प्रेसिडेंट से आप प्रेसिडेंट के अगेंस्ट में कर सकते हो। आप गवर्नमेंट ऑफ State बोले तो सीएम, गवर्नर, इन सब के अगेंस्ट में कर सकते हो। आप लेजिस्लेटिव असेंबली के अगेंस्ट में कर सकते हो, State लेजिस्लेचर के अगेंस्ट में कर सकते हो। आप कोई भी लोकल अथॉरिटी जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के कंट्रोल में हो, सबके ऊपर आप State उसे मान के अगर वो आपका फंडामेंटल राइट का हनन कर रहा है तो आप उसके अगेंस्ट में जाके केस कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पे आर्टिकल 12 हम लोगों को समझा रहा है कि बेटा हम लोग जो बोल रहे हैं बार बार तुमको समझा रहे हैं कि तुम जा सकते हो State के अगेंस्ट, तो वो State ये है।
ठीक है। अब दूसरा आर्टिकल आता है article 13। article 13 क्या है? ये बताता है लॉ, लॉ क्या है। बट एक्चुअल में जब पढ़ाई करोगे ना, कॉन्स्टिट्यूशन उठा के पढ़ोगे ना, यहाँ पे तो मैं मेंशन नहीं किया हूँ क्योंकि क्लास लेंदी हो जाएगा, तो इसके बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ। जब कॉन्स्टिट्यूशन उठा के पढ़ोगे तो वहाँ पे ना एक्चुअल में लॉ क्या है ये नहीं बताया गया, वहाँ पे ये बताया गया कि लॉ क्या नहीं है। बोलोगे सर क्या बोल रहे, घुमा रहे हैं आप तो। ए, घुमा मैं नहीं रहा हूँ, यहाँ पे यही बता दिया गया है कि कोई भी ऐसा चीज, ऐसा चीज में आएगा ऑर्डर, एक्शन, लेजिस्लेशन, अमेंडमेंट जो State के द्वारा क-, किया जाता है बेसिकली। तो कोई भी ऑर्डर, एक्शन, लेजिस्लेशन, अमेंडमेंट जो इनकंसिस्टेंट होगा और इन डेरोगेशन और इनडेरोगेटरी टू द लॉ होगा, उसे हम लोग लॉ नहीं मानेंगे। मतलब सॉरी, यहाँ पे क्या उल्टा बोल दिया मैं, कोई भी ऑर्डर, एक्शन, लेजिस्लेशन, अमेंडमेंट जो इनकंसिस्टेंट या इनडेरोगेटरी होगा टू द पार्ट 3, मतलब फंडामेंटल राइट, उसे आप लॉ नहीं मानोगे, ठीक है, वो नल एंड वॉइड हो जाएगा। एंड इसका देख रेख करने को दे दिया गया है जुडिशियल रिव्यू के अंतर्गत supreme court and high court को। तो बेसिकली हम लोग को article 13 में यही समझना है कि कोई भी ऐसा चीज जो कानून हो सकता है, अमेंडमेंट हो सकता है, ऑर्डर हो सकता है, एक्शन हो सकता है जो State के द्वारा किया जा रहा है, एंड वो आर्टिकल 12 से लेके 35 तक के बीच में जितने सारे हैं जिसको हम लोग फंडामेंटल राइट कहते हैं पार्ट 3 के अंतर्गत आने वाला, उससे वो मैच नहीं कर रहा है या फिर उसके लैंग्वेज को सूट नहीं कर रहा है, तो उसे आप लॉ नहीं मानोगे एंड उसे आप फर्दर जुडिशियल रिव्यू में supreme court and high court को सौंप दोगे। तो ये आर्टिकल 12 एंड 13 हम लोगों को समझाता है। अब हम लोग चलेंगे राइट टू इक्वलिटी की तरफ, जहां पे आर्टिकल 14, 15, 16, 17 एंड 18 के बारे में हम लोग पढ़ाई करेंगे। एंड आज इन्हीं 5 आर्टिकल्स के बारे में ही मैं पढ़ा के इस क्लास को रखूंगा। बाकी जो रिमेनिंग है हम लोग अलग-अलग पार्ट में देख लेंगे कैसे करना है इसे। चलो शुरू करते हैं राइट टू इक्वलिटी। देखो लिखा हुआ यहाँ पे बहुत कुछ है जो तुम लोगों के लिए, जो तुम लोगों को पढ़ना है, मैं इसे समझा देता हूं सिंपली। Article 14 को जब देखोगे तो यहाँ पे बेसिकली तुम्हें दो स्टेटमेंट बहुत ज्यादा दिखेंगे एंड उन दो स्टेटमेंट का ही एक्चुअल में महत्व भी है।
अच्छा, तो क्या है वो दो स्टेटमेंट? एक है इक्वलिटी बिफोर लॉ, ठीक है, एक है इक्वलिटी बिफोर लॉ, और दूसरा जो दिखेगा <coughs> इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ, ठीक है। इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ यहाँ पे कहाँ पे है, यहाँ पे दिख नहीं रहा है मुझे, मैं पढ़ेंगे हम लोग जब तब दिख जाएगा हम लोगों को। तो equal protection of law and equality before law, देखो यहाँ पे इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ, ठीक है। तो ये दोनों स्टेटमेंट में डिफरेंस क्या है? मोर और लेस सुनने में तो एक ही जैसा लग रहा है, बट नहीं, यहाँ पे दो क्वेश्चन बनता है वन लाइनर। एक ये बनता है कि इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ कहाँ से लिया गया है, या इक्वल, इक्वलिटी बिफोर लॉ कहाँ से लिया गया है। तो यहाँ पे ये दोनों ही सेंटेंस को दो अलग-अलग कंट्रीज से लिया गया है। पहला वाला जो है equality before law, equality before law जो है वो ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है, and equal protection of laws American constitution से लिया गया है। अब यहां हम लोग को समझना है कि ये दोनों का इंपॉर्टेंस यहाँ क्या है। इन दोनों का अलग-अलग इंपॉर्टेंस है, एक का नेगेटिव है, एक का पॉजिटिव है। इक्वलिटी बिफोर लॉ जो ब्रिटिश से हम लोग लिए हैं, इसका एक नेगेटिव इंपैक्ट पड़ रहा है। कैसे? यहां पे कहा जा रहा है कि आप चाहे कोई भी है, आप कानून के सामने एक हैं। तो गलत क्या है? सही तो बोल रहे हैं, ठीक है भाई, चलो तो सही बोल रहे हैं इसलिए तो हम लोग लिए इसको। दूसरा वाला स्टेटमेंट देखते हैं, इसमें क्या बोल रहा है, इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉज। अच्छा, यहां पे कहा जा रहा है कि चलो भाई ठीक है, तुम्हारा बात हम समझ रहे हैं कि कानून के सामने सब सही है, बट हम लोगों को वो जो क्राइम जिसके द्वारा किया गया है उसका स्टेटस या फिर, अ, स्टेटस बोल रहा हूँ, उसका लेवल भी हम लोगों को समझना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, किसी का मर्डर करना क्राइम है, डेफिनेटली क्राइम है। अब ये किसी एडल्ट के द्वारा करा जाए तो एडल्ट व्यक्ति तो ऑब्वियस फैक्ट है कि वो होश में रहेगा एंड वो जो भी डिसीजन लेगा होश में लिया होगा। अब वो किसी को मार दिया तो उस पर मर्डर के चार्जेस लगे। अब मान लो वैसा ही मर्डर किसी बच्चे के द्वारा हो गया, बट वो बच्चा जो है वो इंटेंशनली नहीं मारा, वो क्या किया, उससे गलती से बंदूक चल गई, वो मर गया। तो यहाँ पे इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉज ये समझा रहा है कि यहाँ पे आपको ये देखना चाहिए कि हो सकता है क्राइम एक ही है, बट यहाँ पे इंडिविजुअल्स अलग हैं एंड उनका जो लेवल्स है वो अलग है।
तो आप लेवल के हिसाब से आप उसे देखो एंड देख के फिर जस्टिफाई करो इस, और इस चीज़ को पूरा पूरी सौंप किसके हाथ में दिया गया, टू द जुडिशियरी सिस्टम या हम लोग के जजेस के ऊपर। ठीक है, तो ये बेसिक फंडा है इक्वल Article 14 में, जिसको हम लोग इक्वलिटी बिफोर लॉ के अंतर्गत पढ़ते हैं and equal protection of law भी हम लोग इसमें देखते हैं, <coughs> जो राइट टू इक्वलिटी के अंतर्गत पहला आर्टिकल आता है। देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है यहाँ पे। Article 14, equality before law. The state shall not deny to any person equality before the law or the equal protection of the law within the territory of India. मतलब State जो है ना ही उसको इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ से डिनाई कर सकता, ना ही उसको इक्वलिटी बिफोर लॉ से डिनाई कर सकता है, जो दोनों ही चीज मैं आप लोगों को समझा चुका हूँ। Equality before law implies that no one is above the law of the land. तो जो लैंड है उसके अबव कोई नहीं है। तो दोनों में ही मोर और लेस एक ही चीज़ समझाया जाता है, पर डिफरेंस क्या था वो मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। Next, however the constitution allow the following exception to the rule of equality before the law. A, the president or the governor of a state is not answerable to any court for the exercise and performance of the power and duties of the office. मतलब बेसिकली यहाँ पे कहा जा रहा है जो जो प्रेसिडेंट एंड गवर्नर है उनको वो आंसरेबल नहीं होंगे किसी भी कोर्ट में ड्यूरिंग उनका ड्यूटीज ऑफ जो ऑफिस है या पावर है, या फिर उनको उनके एक्सरसाइज से हटाया नहीं जा सकता है। No criminal proceeding is to be instituted or continued against the president or governor in any court during his term of office. मतलब कोई भी क्रिमिनल प्रोसीडिंग गवर्नर या प्रेसिडेंट के अगेंस्ट नहीं चल सकते। No civil proceeding in which relief is claimed against the president or the governor can be instituted during his term of office in any court in respect of any act done by him in his personal capacity before or after he entered the office of the president or governor until 2 months expire after notice in writing has been delivered to the president governor stating the nature of the proceeding, the cause of action and other details. Actually यहाँ पे बहुत ज़्यादा कुछ लिखा हुआ है। हमें एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो मैं आप लोग से बातें डिस्कस कर रखा हूँ about equality before law and equal protection of law, जिसका नेगेटिव एंड पॉजिटिव एस्पेक्ट क्या है, इतना अगर आप समझ गए हो तो ये काफ़ी है। अब हम लोग मूव कर सकते हैं अपने अगले आर्टिकल में, जो है Article 15। Article 15 क्या बोलता है? No discrimination on certain grounds. Ground रखा गया है रिलीजन, रेस, कास्ट, सेक्स और प्लेस ऑफ बर्थ।
मतलब इन सब ग्राउंड्स पे आप डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते। मतलब किसी के जाति देख के नहीं कर सकते, किसी का रिलीजन देख के नहीं कर सकते, किसी का कास्ट देख के नहीं कर सकते, किसी का सेक्स देख के नहीं कर सकते और किसी का प्लेस ऑफ बर्थ देख के आप उसे डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते हैं। बट यहाँ पे एक चीज़ बहुत अच्छा कहा गया है कि different treatment is not discrimination. मतलब क्या है सर इसका? मतलब यहाँ पे यही है कि डिफरेंट ट्रीटमेंट हो रहा है कि मान लो कोई पिछड़ा हुआ है और वो आपके साथ आप और आप बहुत ही मतलब एडवांस्ड हो और आप दोनों के एक साथ कंपटीशन होने वाली है, तो आप दोनों के साथ एक साथ कंपटीशन होने के लिए अगर लेवल दोनों का सेम ना रहा तो कैसे चलेगा? तो उस लेवल को प्रोवाइड करना, यहाँ पे ट्रीटमेंट हो सकता है दोनों के साथ अलग हो, बट जब कंपटीशन का लेवल होगा अल्टीमेटली तो वहां पे आप दोनों इक्वल हो जाओगे। तो उसको इक्वल बनाने के लिए जो अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड की जा रही है ये डिफरेंट ट्रीटमेंट्स हो सकता है, इसको आप डिस्क्रिमिनेशन नहीं कह सकते हो। ठीक है, तो फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट भी हमारा उसी बेसिस पे आया था जो मैं आप लोग से पहले ही बात कर चुका हूँ। तो आर्टिकल 15 में हम लोग को बेसिकली यही समझना है कि डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा ऑन सर्टेन ग्राउंड्स। ग्राउंड्स क्या है? Race, religion, sex, caste and place of birth. ठीक है, चलो आर्टिकल 16, आर्टिकल 16 में हम लोग इक्वलिटी, ये तो राइट टू इक्वलिटी के अंदर आएगा, एंड इसमें हम लोग देखेंगे लुकिंग फॉर गवर्नमेंट जॉब्स अगर आप लोग हैं तो यहाँ पे equality of opportunity is matter of public employment देखेंगे। There shall, there shall be equality of opportunity for all citizens in matter relating to employment or appointment to any office under the state. मतलब इक्वलिटी रहेगा सबके साथ। अब यहीं पे दिमाग में आप लोगों का क्वेश्चन आएगा, सर कैसा बात कर रहे हैं, मतलब जो आप पढ़ा रहे हैं ये तो गलत है क्योंकि यहाँ पे तो रिजर्वेशन चल रहा है। अरे गधों, रिजर्वेशन इसीलिए दिया गया था। बात यहाँ पे ये है रिजर्वेशन देने का कि मैं पहले बताया ना कि अलग ट्रीटमेंट किया जा रहा है, क्योंकि अगर देखोगे मान लो कि ये ट्रैक है दौड़ने का, ठीक है, एंड ये विनिंग पोजीशन है। अगर हम लोग जो रिजर्वेशन दे रहे हैं तो reservation basically S C, S T and O B Cs को दिए जाते हैं या फिर फिजिकली हैंडीकैप्ड व्यक्तियों को भी दिए जाते हैं। तो देने का मेन कारण यही है कि यहाँ तक पहुंचना है, यहाँ तक आपको पहुंचना है, दौड़ोगे आप इस रास्ते पे, स्टार्ट आपको यहाँ से करना है, तो आपका जो लेवल है आप यहाँ खड़े हो, बट जो फिजिकली हैंडीकैप्ड है वो यहाँ खड़ा है, जो एससी है वो यहाँ खड़ा है, जो एसटी है वो यहाँ खड़ा है। अब तीनों को तो यहाँ लाना पड़ेगा ना, यहाँ से यहाँ।
तीनों को यहाँ खड़ा करना पड़ेगा ना, तब ना इक्वल होगा, तब ना इक्वल होगा। तो ये इक्वल अपॉर्चुनिटी देना है और उसका माध्यम जो बनाया गया है वो है रिजर्वेशन। ठीक है, तो माध्यम से ये इक्वल अपॉर्चुनिटी जो लेवल प्लेइंग फील्ड, यहाँ पे जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स थे उस समय भी ये क्वेश्चन उठी थी उनके सामने कि आप ऐसा क्यों कर रहे हो, डिस्क्रिमिनेशन बोल रहे हो नहीं होगा, फिर डिस्क्रिमिनेशन ही खुद कर रहे हो यार। बोलते हैं नहीं, हम लोग लेवल प्लेइंग फील्ड प्रोवाइड कर रहे हैं जो पीछे रह गए हैं उनके लिए। ठीक है, तो रिजर्वेशन को लेके तो बहुत सारी बातें बातें होती है, उस, उसमें अभी हम लोग जाएंगे नहीं, अभी हम लोग सिर्फ fundamental rights में ही रहेंगे। तो हम लोग देख लिए आर्टिकल 16 में भी हम लोग समझ गए, यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई है, ये आप लोग अपने सहूलियत के हिसाब से पढ़ लेना, ठीक है, या फिर मेरा वीडियो भी देखोगे तो चल जाएगा। नेक्स्ट आर्टिकल 17, आर्टिकल 17 के बारे में पहले बता चुका हूँ, ये थोड़ा सा स्पेशल है। कैसे स्पेशल है भाई? ये एक ऐसा है जो एक्सेप्शन इसमें है ही नहीं, मतलब ये आपको State के अगेंस्ट में भी आप इसे इन्फोर्स कर सकते हो कोर्ट में, हाई कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट में, या फिर आप किसी इंडिविजुअल पर्सन के अगेंस्ट में भी आप इसे इन्फोर्स कर सकते हो या कोर्ट में। मतलब कोई भी छुआछूत अगर आपसे किया, चाहे वो कानूनी कोई व्यक्ति हो या फिर कोई नॉर्मल व्यक्ति ही क्यों ना हो, आप उसे कोर्ट तक घसीट सकते हो। क्या है यहाँ पे? Abolition of untouchability in article 17. Uh, untouchability is abolished and its practice is in any form is forbidden. तो हम लोग से डायरेक्टली यहाँ पे पूछा जाता है कि आर्टिकल 17 बेसिकली किससे डील करता है या अनटचेबिलिटी कौन से आर्टिकल के अंतर्गत आता है। तो आर्टिकल 17 के बारे में याद रखना है। तो एंड इसके अंतर्गत कोई भी प्रॉब्लम होगा तो वो व्यक्ति डायरेक्टली इसका कॉन्ट्रवेंशन करने के लिए protection of civil right act 1955 के अंदर जाके अपील कर सकता है कोर्ट के अंदर। ठीक है, तो ये बात है आप लोगों को ध्यान रखनी। एंड आज का जो आखिरी टॉपिक है, मतलब आर्ट, आखिरी आर्टिकल है हमारा आर्टिकल 18, जिसमें हम लोग एबोलिशन ऑफ टाइटल्स पढ़ेंगे। देखो टोटल हम लोग जो अभी पढ़े 5 आर्टिकल, टोटल 7 पढ़ चुके हैं, 12 13 जिसमें हम लोग definition of state and law देखे थे, बाकी 14 15 16 17 18 जिसमें हम लोग <coughs> अप टू 17 हम लोग पढ़ चुके हैं, 18 पढ़ेंगे। अभी तक हम लोग राइट टू इक्वलिटी तक देख रहे थे, तो राइट टू इक्वलिटी के अंदर ही आर्टिकल 18 भी देखेंगे। बट इस अभी तक हम लोग जो देखे 14 15 16 17 में, यहाँ पे जो पिछड़े थे उन्हें किसी तरह सपोर्ट करके पहुंचाया जा रहा था, या फिर जो पिछड़े उन्हें पिछड़ा कंसिडर करके उन्हें दबाया कुचलाया ना जाए, इसीलिए ये सब अपॉर्चुनिटी दी गई थी। मतलब जिनके पास कम पावर है उनके बारे में अब तक बात की गई थी। बट इस आर्टिकल में, आर्टिकल 18 में हम लोग उनके बारे में बात करेंगे जिनके पास जरूरत से ज्यादा ही पावर है। तो यहाँ पे एबोलिशन ऑफ टाइटल्स कहा जा रहा है। टाइटल्स क्या होता है भाई? टाइटल वो होते हैं जो राजा के बेटा को राजकुमार बनने के बाद मिल जाता है।
ठीक है, मान लो कि जैसे पहले किंगडम्स चलते थे तो पहले जो राजा होते थे उनका जो बेटा होता था वो उसके पास कुछ नहीं होता था राजा वाला क्वालिटी, फिर भी वो राजकुमार हो जाता था एंड वो बड़ा होके वो राजा ही बनेगा, चाहे वो बीच में ट्रेन होके सीख जाए, बट ट्रेडिशनली ट्रेन होके तो कोई भी सीख सकता है भाई। तो इस चीज को हटाया गया, ठीक है, इस चीज को हटाया गया, मतलब यहाँ पे एवोल्यूशन ऑफ टाइटल कर दिया गया। कौन सा टाइटल्स? डायनेस्टिक टाइटल्स, एंड रखा गया है कौन सा टाइटल? मेरिटोरियस टाइटल्स, मतलब या फिर एकेडमिक टाइटल, जिसको हम लोग मेरिटोरियस टाइटल्स जो है उसको हम लोग एकेडमिक या मिलिट्री टाइटल्स में क्लासिफाई कर सकते हैं। मिलिट्री वाला जैसे कि आप मेजर हो, जनरल हो, डीजी हो, आईजी हो, बट आपका जो ऑफस्प्रिंग है वो कुछ नहीं है, वो सिटीजन है, ठीक है। आप अपने मेहनत पे उस जगह पे पहुँचे हो एंड आपके ऑफस्प्रिंग के पास भी ये अपॉर्चुनिटी है कि वो भी वहाँ पहुँच सके, बशर्ते उसे उतना मेहनत करना पड़ेगा। तो यहाँ पे वो जो डायनेस्टिक चीज था उसे हटा के आप अपने मेहनत से वहाँ पहुंचो, आपको वो टाइटल दी जाएगी। आप सीए बन जाओ ना, सीए का एग्जाम क्रैक करो, सीए बन जाओ, आपको सीए मिल जाएगी। बट इसका मतलब ये कहीं से भी नहीं है कि आपका बेटा जो होगा वो भी सीए कहलाएगा। आप डॉक्टर बन जाओ ना, आप इंजीनियर बन जाओ ना, बट इस जगह पे पहुँचने के लिए एंड ये डेजिग्नेशन अपने नाम के आगे लगाने के लिए आपके बच्चों को भी यहाँ तक पहुँचने के लिए जितनी सारी मेहनत आपने किया है उसे भी करना पड़ेगा। तो इस चीज का रिमूवल हुआ है, मतलब यहाँ पे इक्वल कैसे किया जा रहा है जो, अब देखो बेसिकली मान लो एक स्कूल टीचर है उसका बेटा एंड एक हाई डेजिग्नेटेड जो कहीं का सेक्रेटरी वगैरह जो आईपीएस आईएएस है, यूपीएससी क्रैक करके उनका बेटा, अगर इस चीज़ को नहीं एबोलिश किया जाता तो फिर यहाँ पे उन दोनों के जो हो सकता है इन दोनों में कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो, टीचर में एंड वो ऑफिसर्स में, बट इन लोगों के बाद का जो जनरेशन हो, हो सकता है वहां पे प्रॉब्लम हो सके, है ना। तो वहां पे उनका जो बेटा है टीचर वाले को बोलेगा अरे आप तो टीचर वाले बेटे हो, आपका नहीं चलेगा, मैं ज़्यादा पावरफुल हूँ, मेरे पापा ज़्यादा हाई काम करते हैं, सिक्योरिटी प्रोवाइड करते हैं, तो ये नहीं चलेगा। आपका बात मैं तभी समझूँगा जब आप उस डिजिग्नेशन में बैठ जाओगे, ठीक है। तो ये चीज़ हम लोग को आर्टिकल 18 सिखलाता है। देख लो यहाँ पे क्या लिखा है, abolition of title, no title not being a military और academic distinction shall be conferred by the state. मतलब आपको जो भी बनना है खुद के मेहनत पे बनो, State आपको देगा जब आप बनोगे, आपके बच्चों को नहीं देगा एंड वो चीज़ चलेगा भी नहीं। Bharat Ratna, Padma Vibhushan, Padma Bhushan, Padma Shri and other state award are not regarded as title in term of Article 18(1 of the Constitution. Article 18 sub clause A के अंतर्गत ये कहा जा रहा है एक के अंतर्गत ये कहा जा रहा है कि भारत रत्न, पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री या फिर और भी जितने सारे स्टेट अवार्ड्स हैं, ये आपको अगर मिलते हैं तो आपका बच्चा इसका लाभ नहीं उठा सकते हैं, आप ही उठा सकते हैं। अब आपका बच्चा का लाभ उठाने के लिए आपको इसे, आपके बच्चे को इसे अर्न करना पड़ेगा। क्लॉज टू क्या बोलता है? Prohibit a citizen of India from accepting any title from a foreign state. मतलब आर्टिकल अठारह दो हम लोगों को ये बताता है कि आप सिटीजन ऑफ इंडिया बन के फॉरेन State का कोई भी टाइटल नहीं ऑक्यूपाई कर सकते हैं। मतलब इंडिया में रहते हुए आप नेपाल के प्रेसिडेंट, नेपाल के प्राइम मिनिस्टर, नेपाल के गवर्नर नहीं बन सकते, ठीक है। या फिर आपको वहां का पद्मश्री वगैरह वो तो मिलता है, लेकिन यहाँ पे दूसरा ही चीज है, ठीक है। Next clause three, provide that a traveller, a foreigner holding any office of profit or trust under the state cannot accept any title from any foreign state without the consent of the president. This is to ensure loyalty to the government he serves for the time being and to shut out for all foreign influence in government affairs. Basically, ये जो स्टेटमेंट यहाँ पे मैं रखा हूँ, ये टोटल आपको सेल्फ स्टडी करते समय आपको पूरा कंसेप्चुअलाइज करने के लिए आसानी होगी, बट क्वेश्चन जो है जितना मैं आपको बता चुका हूँ उसके अंतर्गत ही आपका आ जाएगा, ठीक है। तो अगला जो पार्ट है हमारा, right to freedom, right against exploitation, right to religious freedom, cultural and education right और constitutional remedies, plus article 33, 34 and 35, जिसके बारे में हम लोग यहाँ पे क्लासिफिकेशन में नहीं पढ़े हैं, इन सब के बारे में मैं आप लोग से फर्दर क्लासेस में डिस्कस करूंगा। आई होप ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा एंड आप लोगों को एग्जाम का पर्सपेक्टिव में आप लोग को इससे बहुत मदद भी मिलेगा। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, अपने दोस्तों से शेयर भी ज़रूर करें और वीडियो अगर पसंद आया लाइक ज़रूर करें। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें। तो मिलते हैं हम लोग ऐसे ही अलग वीडियोस में, तब तक के लिए thank you, have a nice day.